Hello friends, GD education teach में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं आज लेकर आई हूँ प्राचीन भारत के इतिहास के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो किसी न किसी एग्जाम में अक्सर पूछे गए थे और यह सिलेक्टेड क्वेश्चन लेकर आई हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यकीन मानिए इस वीडियो को देखने के बाद आपको दूसरी वीडियो की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए टाइम वेस्ट न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, हड़प्पा सभ्यता किस युग की है? दोस्तों यह है कांस्य युग की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता के सर्वप्रथम उत्खननकर्ता कौन थे? तो यह थे दयाराम साहनी। थर्ड क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई थी? तो गाइस यह खोज हुई थी 1921 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा निवासी किस प्रमुख धातु से अपरिचित थे? तो गाइस यह थे लोहा से, लोहा के बारे में नहीं जानते थे और इन्होंने जो धातु खोजा था वह था तांबा। फिफ्थ क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार पाया गया है, तो वह था मोहनजोदड़ो में। सिक्स क्वेश्चन है, भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा था? गाइस हड़प्पा, हड़प्पा सभ्यता को सबसे पहले खोजा गया था। सेवन क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता में हल से जोते गए खेत के साक्ष्य कहाँ मिलते हैं? तो वह कालीबंगा में प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालीबंगा स्थल राजस्थान के किस जिले में है? तो यह है हनुमानगढ़ में। नाइन्थ क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल कौन सा है? तो फ्रेंड्स यह था 2500 ईसा पूर्व से 1700 ईसा पूर्व तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता में मिली विशाल स्नानागार की लंबाई जो 11.88 मीटर और इसकी चौड़ाई है 7.1 मीटर और इसकी जो गहराई है 2.43 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव द्वारा प्रयोग की गई पहली धातु कौन सी थी? तो यह थी तांबा। ट्वेल्व क्वेश्चन है, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो इसे श्रेष्ठ या कुलीन कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टीन क्वेश्चन, किस वेद में प्राचीन वैदिक युगीन संस्कृति के बारे में जानकारी मिलती है? तो यह है ऋग्वेद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेदों की संख्या कितनी है? तो फ्रेंड्स वेद चार प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेदांगों की संख्या कितनी होती है? तो यह वेदांग छः होते हैं। और वेदांतों जिसे उपनिषद कहा जाता है, इनकी संख्या कितनी है? तो फ्रेंड्स यह 108 उपनिषद हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय चिन्ह में प्रयुक्त शब्द सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? तो फ्रेंड्स इसे मुंडक उपनिषद से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम विधि के निर्माता कौन थे? तो यह सर्वप्रथम मनु था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो यह थे महर्षि उलूक कणाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्याय दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो वह है महर्षि गौतम। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांख्य दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो वह है कपिल मुनि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेदांत या उत्तर मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो फ्रेंड्स यह थे बादरायण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योग दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो वह है पतंजलि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो वह थे जैमिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य भारत में संभवतः कहाँ से आए थे? तो फ्रेंड्स यह थे मध्य एशिया से आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीनतम संस्कृत व्याकरण ग्रंथ अष्टाध्यायी के रचनाकार कौन थे? तो फ्रेंड्स यह थे पाणिनि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदि काव्य की संज्ञा किस ग्रंथ को दी जाती है? तो वह रामायण को दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में पहला विदेशी आक्रमण किसके द्वारा किया गया था? तो वह ईरानियों के द्वारा किया गया था। पहला विदेशी आक्रमण ईरानियों ने किया था। और पहला मुस्लिम आक्रमण किसने किया था, ये आप मुझे कमेंट में बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया था? तो वह 326 ईसा पूर्व में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर और पोरस के मध्य युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया? तो वह था झेलम नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? तो फ्रेंड्स यह थी गिरिब्रज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंद वंश के संस्थापक कौन थे? तो यह थे महापद नंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? तो फ्रेंड्स घनानंद नंद वंश का अंतिम शासक था। थर्टी फोर, बौद्ध धर्म का पवित्र ग्रंथ क्या कहलाता है? तो उसे त्रिपिटक कहा जाता है। जैन धर्म का पवित्र ग्रंथ क्या है? तो वह आगम है। महावीर स्वामी के बचपन का नाम क्या था फ्रेंड्स? तो वह था वर्धमान। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन, महावीर स्वामी के पिता का नाम क्या था? तो उन्हें सिद्धार्थ कहते थे। थर्टी एट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध के पिता का क्या नाम था? तो उन्हें शुद्धोधन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैन धर्म के प्रथम तीर्थकार कौन थे? तो वह थे ऋषभदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध के बचपन का क्या नाम था? तो उन्हें सिद्धार्थ कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध का जन्म स्थान कौन सा है? तो फ्रेंड्स वह था लुम्बिनी, जो कि नेपाल में स्थित है।